साल में दो बार लगना चाहिए trade fair. Piyush Goyal Sahara news bureau, New Delhi. Pragati Maidan में सोमवार से शुरू हुए इकतालीसवें ट्रेड फेयर का उद्घाटन करते हुए वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि ट्रेड फेयर दुनिया भर में अपनी पहचान बना चुका है और इकतालीस वर्षों से लगातार यह आयोजन होता आ रहा है। कोरोना काल को छोड़ दिया जाए तो उन्होंने कहा कि अगले साल प्रगति मैदान को दो और हॉल मिल जाएँगे, जिसके बाद ये फेयर और बड़े लेवल पर आयोजित होगा। उन्होंने कहा कि आने वाले समय में यहाँ पर एग्जीबिशन की एक लंबी श्रृंखला शुरू हो सकती है। इस मौके पर गोयल ने कहा कि देश बहुत बड़ा हो गया है, ऐसे में ये फेयर वार्षिक के बजाय साल में दो बार आयोजित किया जा सकता है। इसके लिए उन्होंने गर्मी का सीजन खासकर मई जून महीने में एक और फेयर आयोजित करने का सुझाव दिया। साथ ही देशी उद्यमियों को जोड़कर स्वदेशी फेयर आयोजित करने का भी सुझाव दिया। इससे पीएम के लोकल फॉर वोकल और सार्थक होगा। इस फेयर में टूरिज्म को भी जोड़ा। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री ने दिया कि गर्मियों के सीजन में भी फेयर लगाने का सुझाव आने वाले समय में प्रगति मैदान में एग्जीबिशन की एक लंबी श्रृंखला शुरू हो सकती है। प्रगति मैदान में शुरू हुआ इकतालीसवां वर्ल्ड ट्रेड फेयर होगा कि क्या भविष्य में डिजिटल पेमेंट को आश्वयक किया पहुंच होगी। प्लेटफॉर्म पर भी फेयर आयोजित करने के बारे में सोचा जा सकता है। इससे फेयर का विस्तार होगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक। उन्होंने फेयर के आयोजक इंड्रिया ट्रेड की डिजिटल पेमेंट प्रमोशन आर्गनाइजेशन इटपो और छह सौ करोड़ तक इंस्टीट्यूट ऑफ फोरन ट्रेड मिलकर कुछ पहुंच गया है। हाइब्रिड कोर्सेस विकसित कर सकते हैं, जबकि पिछले एक जिससे लोगों को हम ट्रेड करें जो इंडस्ट्रियल साल का आंकड़ा फेयर को बेहतर तरीके से आयोजित कर सकते हैं। गुणवत्ता और प्रोफेशनलिज्म पर करोड़ हमें जोर देना चाहिए। सत्ताईस नवंबर तक चलने वाले इस ट्रेड फेयर में बड़ी संख्या में देश विदेश के भागीदार शिरकत कर रहे हैं। अठारह नवंबर तक ये फेयर व्यापारियों के लिए के आरक्षित है। आम आदमी उन्नीस से सत्ताईस नवंबर तक इस फेयर को देख सकते हैं। इस अवसर पर राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल, सोम प्रकाश दिया समेत बड़ी संख्या में अधिकारी मौजूद थे। जाए आज भारत देखे तो साढ़े चार जा सकता है, जिससे देश में पर्यटन को और रफ्तार मिलेगी। गोयल ने यह भी सुझाव दिया कि गर्मियों में आयोजित होने वाले फेयर में भागीदारी करने वालों के लिए शुल्क कम रखा जाए, ताकि ज्यादा से ज्यादा देशी भागीदार शामिल हो, लाख हजार शामिल हों और लोगों को डिजिटल पेमेंट का डिजिटल पेमेंट हुआ है, जो एक रिकॉर्ड है। उन्होंने ये भी सुझाव दिया कि डिजिटल लेन देन करने वाली कंपनियां भी फेयर में प्रति प्रमोट करें। उन्होंने ये भी सुझाव कि रेवेन्यू शेयर के रूप में भी फेयर आयोजित किया जा सकता है। साथ ही डिजिटल पीयूष गोयल ने कहा कि यह भी सोचना।